नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। आज हम अबॉट इंडिया के बारे में बात करने वाले हैं। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से 30% नीचे आ चुका है, अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है और फिलहाल स्टॉक में हमें तेज़ी दिखाई पड़ती है। स्टॉक रिवर्स होता हुआ नजर आता है। आज स्टॉक हमें 4% भागता हुआ नजर आया। तो ऐसी सिचुएशन में एज ए retail investor हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले कंपनी के फंडामेंटल्स पे नज़र डाल देते हैं। थेरेपेटिक एरिया वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल से 41.4% का रेवेन्यू आता है, वुमेन्स हेल्थ से 17.9%, मेटाबॉलिक 15.3%, एंटी इन्फेक्टिव 3.6% और सेंट्रल नर्वस सिस्टम से 15.6%। तो मेजर फोकस इनका गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल पे है। लोकेशन वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें तो इंडिया से 98% का रेवेन्यू आता है और रेस्ट ऑफ the world से 2% का। समझ भी सकते हैं क्योंकि एबॉट इंडिया यानी कि एबॉट एक बड़ी कंपनी है जो बाहर की कंपनी है, उसकी एक इंडियन सब्सिडरी यहाँ पर लिस्टेड है। तो ये कंपनी इंडिया में ज़्यादातर काम करेगी, उसे एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, दूसरी कंपनीज ऑलरेडी बनी हुई है। फंडामेंटल रेशियोज़ के बारे में बात करें तो आर ओ ई 26% है, आर ओ सी 33% है जो कि अपने एवरेजेस के साथ ही चल रहे हैं। नेट प्रॉफिट मार्जिन 16% है जो कि आपको कंटिन्यूसली अपने एवरेजेस से इंप्रूव होता हुआ नजर आता है। डेट टू इक्विटी जीरो है, कंपनी पर कोई कर्जा नहीं है, तो फंडामेंटल रेशियोज तो अच्छे नजर आते हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे रेवेन्यूज हमें कंटिन्यूसली बढ़ते हुए नजर आए, उसे दुगनी स्पीड से हमें प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती हुई नजर आई है, क्योंकि सेल्स के साथ साथ अगर मार्जिन भी ऊपर जाते हैं तो आपको प्रॉफिट डबल स्पीड से बढ़ते हुए नजर आते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 74.99%, जिसमें से कुछ प्लेज नहीं है। Mutual fund 3.53%, other DII 3.23%, FII 0.22%, retail and others है 18.04%, जिसमें से retail investors के बारे में बात करें 15-16% के आसपास का retail investors का स्टेक हमें नजर आता है। तो ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छा है। यहाँ पर अगर इंस्टीट्यूशन थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट लेते तो और भी अच्छा हो जाता है। एनालिस्ट के रेटिंग के बारे में बात करें, 6 एनालिस्ट ने स्टॉक को कवर किया है, जिसमें से 83% का मानना है कि स्टॉक में खरीदारी करनी चाहिए। हायर साइड पे 34% का अपसाइड है, मीडियन है 14% का अपसाइड और लोअर साइड पे 10% की गिरावट बताई जा रही है। तो ये लेवल्स अचीव हो सकते हैं, नहीं हो सकते, हम चार्ट पे डिस्कस करेंगे। 34,000 करोड़ की मार्केट कैप है, 46 का पीई रेशियो है, वैल्यूएशन वाइज थोड़ा बहुत प्रीमियम पे ही ट्रेड करता हुआ नजर आता है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि लास्ट वन ईयर में फर्स्ट हाफ में तो आपको अच्छी तेज़ी देखने को मिली और सेकंड हाफ में आपको अच्छी खासी गिरावट भी देखने को मिली। फिलहाल स्टॉक अपने सारे मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है। एक्चुअली 20 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर की क्लोजिंग आज हमें दिखाई पड़ती है, बाकी सारे मूविंग एवरेज के नीचे है। और जो सीक्वेंस देखने को मिल रहा है 200, 100, 50 और 20, यानी कि बियरिश सीक्वेंस आपको चलता हुआ नजर आता है। डेली आरएसआई 50.31 है, मोमेंटम वापस लौटता हुआ नजर आता है।
वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो वीकली चार्ट पे हमें नजर आएगा फिलहाल ये स्टॉक अपने 100 वीक्स के मूविंग एवरेज पे डबल बॉटम बनाने की कोशिश करता हुआ नजर आता है। ऑलरेडी एक बार यहाँ से रिटर्न हो चुका है और फिलहाल भी एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम के साथ ऊपर जाता हुआ नजर आया। वीकली आरएसआई 44.82 है। यहाँ पर हमें डाइवर्जेंस भी देखने को मिल रहा है। ये स्टॉक नीचे आया था, आरएसआई भी नीचे आया, स्टॉक ऊपर गया, आरएसआई ऊपर गया, फिर यहाँ पर स्टॉक में भी गिरावट हुई, यहाँ पर भी गिरावट हुई, लेकिन आप देख पाएंगे यहाँ पर जो डिस्टेंस है और यहाँ पर जो डिस्टेंस है उसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। तो आरएसआई हमें बुलिश होता हुआ नजर आता है, ये एक पॉजिटिव सिचुएशन है। मंथली चार्ट के बारे में भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। फिलहाल ये स्टॉक अपने 20 मंथ्स के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है, जो कि इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल पास्ट में दिखाई पड़ता है। इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बात करें तो फिलहाल हायर साइड पे 18,000 का लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नज़र आता है। पहले गिरावट पे सपोर्ट की तरह नज़र आया, बाउंस आया था, ये लेवल जैसे ही टूट गया, यहाँ पर जब बाउंस आया तो फिर से यहीं से रिटर्न होता हुआ नजर आया। तो रेजिस्टेंस तो 18,000 का लेवल है। सपोर्ट के बारे में बात करें तो 16,000 का लेवल सपोर्ट की तरह नजर आता है। पास्ट में भी ये लेवल एक अच्छे सपोर्ट की तरह नजर आया, क्योंकि पहले तो ये ऑल टाइम हाई का लेवल था, फिर इस रेंज में भी स्टॉक ने ट्रेड किया था। तो फिलहाल भी स्टॉक हमें यहीं से रिटर्न होता हुआ नजर आया, स्टॉक में तेजी आई थी और फिलहाल भी स्टॉक हमें यहीं से रिटर्न होता हुआ नजर आया है। तो क्लियरली काफ़ी ज़्यादा अच्छे सपोर्ट की तरह ये स्टॉक नजर आता है। तो यहाँ पर रणनीति क्या होनी चाहिए, शॉर्ट टर्म के बारे में बात करें, जब तक ये 18,000 के ऊपर नहीं निकल जाता है तब तक खरीदारी के बारे में नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कोई मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगा और एक हायर हाई स्ट्रक्चर बनना ज़रूरी हो जाता है। मिड टर्म के बारे में बात करें तो उसके लिए भी हायर हाई का स्ट्रक्चर होता है तो और अच्छी बात होती है, लेकिन रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फिलहाल काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल दिखाई पड़ता है। और यहाँ पर ऑलरेडी ऐसा नहीं है कि पहले सपोर्ट पर आया है, दूसरी बार इस सपोर्ट पर हमें आता हुआ नजर आता है और यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग बाउंस भी देखने को मिला है। पहले भी आप देख पाएंगे यहाँ पर जो गिरावट हुई थी उसके बाद एक स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक आया और फिलहाल भी गिरावट के बाद एक स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक हमें देखने को मिला। तो ये हमें क्लियरली पता चलता है कि 16,000 का लेवल छोटा मोटा सपोर्ट नहीं है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो मिड टर्म के लिए हम खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो काफ़ी अच्छा है, टारगेट हमारा हो जाता है 23,000, 24,000 का लेवल। तो ऑफकोर्स एक झटके में तो नहीं आएगा, अभी यहाँ पर थोड़ी बहुत ट्रेडिंग होती हुई नजर आ सकती है, ऊपर नीचे हो सकता है, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर इनिशियल स्टॉप लॉस हमारा क्या हो सकता है, अगर ये 16,000 के लेवल के नीचे सस्टेन हो जाता है, निकल जाता है, तो यहाँ पर हम एग्जिट कर जाएंगे, ये हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो रिस्क हमारा अभी फिलहाल 17,000 पे चल रहा है, तो उस हिसाब से हज़ार रुपये, हज़ार से चले 1100 रुपये का हमारा रिस्क यहाँ पर नजर आता है। तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो काफ़ी अच्छा है।
और एक चीज़ आप और फॉलो करने के बारे में सोच सकते हैं कि जितनी क्वांटिटी आपका रिस्क मैनेजमेंट आपको अलाउ करता है खरीदने के लिए, उसकी हाफ क्वांटिटी खरीदना है। सपोज आपके कैपिटल के हिसाब से आप यहाँ पर 10 शेयर्स खरीद सकते हैं, तो 10 की जगह पर फिलहाल 5 शेयर्स खरीदिए और एक बार ये इसके ऊपर निकल जाता है, 18,000 के ऊपर सपोर्ट लेके वापस ऊपर जाता है, तो एडिशनल 5 क्वांटिटी आप खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं। इस हिसाब से भी आप प्लान कर सकते हैं। और लॉन्ग टर्म के लिए तो क्लियरली कंपनी फंडामेंटली काफ़ी अच्छी है, अच्छे खासे बीट एंड प्राइस पे स्टॉक नजर आता है, तो खरीदारी के बारे में सोचा जा सकता है। कंपनी के पॉजिटिव्स के बारे में बात करें, कंपनी के फंडामेंटल्स बहुत अच्छे हैं, वैल्यूएशन भी हमें डिसेंट नज़र आते हैं, बहुत ज़्यादा महंगे नहीं है, बहुत ज़्यादा सस्ते नहीं है, स्लाइटली डिसेंट प्रीमियम वैल्यूएशन ही दिखाई पड़ता है। मोस्ट ऑफ द एनालिस्ट हमें बुलिश नज़र आते हैं, ये भी काफ़ी अच्छी बात है। और एनालिस्ट ने जो टारगेट दिए थे, हायर साइड के टारगेट्स तो अचीव हो सकते हैं अगर 18,000 का लेवल टूटता हुआ नजर आता है, और लोअर साइड का जो लेवल था 10% की गिरावट एक्चुअली कोई बड़ी बात नहीं है, और अगर 16,000 का लेवल टूट जाता है तो वो लेवल्स भी हमें अचीव होते हुए नजर आ सकते हैं। अब कुछ नेगेटिव्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहला नेगेटिव है कि टेक्निकल्स वीक नजर आते हैं, 200, 150 डेज के मूविंग एवरेज के नीचे ये ट्रेड कर रहा है और 50, 100 ने क्रॉसओवर भी कर दिया है, वो 200 के नीचे चलते हुए नजर आते हैं, तो ये वीकनेस का संकेत है। एफ I I D I का स्टेक ऑलरेडी कोई ज़्यादा तो है नहीं, उसमें भी आपको थोड़ा बहुत कम होता हुआ ही नजर आता है। एफ आई एस को हमने कुछ 0.22% ऐसा कुछ स्टेक था, तो वो 0.1% का कम होता हुआ नजर आया है। कोई बड़ी गिरावट तो ऑफकोर्स देखने को मिली नहीं है और हो भी नहीं सकती है क्योंकि ज़्यादा स्टेक ही नहीं है। तो फिलहाल करना क्या चाहिए, शॉर्ट टर्म के लिए तो अभी वीक है, अवॉइड करना चाहिए। मिड टर्म के लिए खरीद सकते हैं क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छा है, लेकिन आधी क्वांटिटी खरीदेंगे तो वो ज़्यादा अच्छी स्ट्रैटेजी रहेगी। और एक बार 18,000 के ऊपर निकल जाता है तो बाकी की आधी क्वांटिटी आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस लगाना तो ऑफकोर्स ज़रूरी है। लॉन्ग टर्म के लिए भी यहाँ पर हम खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं, वैल्यूएशन डिसेंट नजर आते हैं, कंपनी काफ़ी अच्छी है, स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स वाली कंपनी नजर आती है और एक अच्छे खासे प्राइस पे भी दिखाई पड़ती है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपके इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग डिसीजन में आपको ये मदद करता है। Thank you, stay happy, happy investing.